Hello everyone, welcome to the Tech Yatra, my name is Nishan और आज की वीडियो में हम समझने वाने हैं कि then by and then by descending इन मैथड्स को हम लिंक क्वेरी के साथ कैसे यूज कर सकते हैं तो यह दोनों मैथड्स भी डेटा को शोट करने के लिए यूज के जाते हैं बट सेकंडरी लेवल पर तो जैसे कि हमने प्रिवियस वीडियो में पढ़ाया कि order by and then order by descending यह क्या काम करते हैं यह किसी भी डेटा को single value या single expression के base पे उसको short कर देते हैं ठीक है बट दा तिंग इस अगर आपको अपने collection में जो आपका data है उसको multiple values या multiple expression के basis पे short करना है देन आपको क्या काम करना पड़ेगा order by और order by descending method को follow करते हुए then by या then by descending method का भी use करना पड़ेगा ठीक है अब समझ लेते हैं कि जो then by method होता है यह क्या काम करता है second level पे data को ascending order में short करता है और जो then by descending method होता है वो क्या काम करता है second level पे data को descending order में short करता है ठीक है but ये दोनों method आप तभी use कर सकते हैं जब आपने इन से पहले order by या order by descending method को use किया अब एक चीज़ और समझ लेते हैं order by और order by descending हमेशा primary shorting के लिए use के जाते हैं ठीक है और then by and then by descending method हमेशा secondary shorting के लिए use के जाएंगे एक example लेते हैं suppose किजिए आपके पास एक student का data ठीक है आपको क्या काम करना है पहले student के data को first name से short करना है then आपको उसके last name से short करना है and then finally आपको क्या काम करना है उसकी mail id से short करना है तो आप क्या काम करेंगे सबसे पहले order by या order by dsc लगाएंगे first name में ठीक है आप query syntax में then by या then by descending method का use नहीं कर सकते हैं ठीक है तो उसमें का काम करना होता है आपको comma separated multiple values देनी होती है order by close के साथ ठीक है and then ascending descending अगर वो keyword है की जरूरत है तो आपको mention करना पड़ेगा एक और point धियान रखिएगा कि then by और then by जो descending होते हैं या आप value type collection के साथ काम नहीं कर सकते हैं इनको use करके ठीक है तो यह दोना method आप तभी use कर सकते हैं जब आप complex type I mean collection of classes पर काम करते हैं ठीक है अब हम क्या काम करते हैं इसके कुछ examples को समझ लेते हैं ठीक है कि then by and then by descending methods जो हैं वो काम भी कैसे करते हैं ठीक है तो मैंने यहाँ पर class बनाई हुए then by descending operator ठीक है तो इसके अंदर मैंने कुछ methods लीक है हुए जिनके बारे में एक बारा explain कर देता हूँ पहला method है then by example यहाँ पर मैंने काम किया है जो student मेरी एक class है उस class में static method है get students ठीक है मैं आपको दिखा जीता हूँ get students method क्या काम करता है student का एक data return करता है ठीक है जिसमें कुछ properties है id है name है email है programming language है programming language का list of string है ठीक है तो एक student multiple programming language उसके पास आ सकती है ठीक है मतलब वह उसको उन programming languages की knowledge हो सकती है ठीक है तो मैंने एक आप किया यहाँ पर student में get student method कोल किया तो यह student की list written कर देगा उसके बाद क्या हुआ मैंने यहाँ पर order by close यूज किया जो इसको क्या काम कर दे रहा name से short कर देगा फिर मैंने then by यूज किया मैं भी आपको इसको run करके समझाने वाला हूँ ऐसे मैंने दूसरा method लिया है short by multiple values कि अगर आपको multiple values से short करना है तो कैसे करेंगे थर्ड लिया है कि अगर आपको जो यह shorting है यह secondary level पर where I mean filtering के साथ करने है तो हम कैसे करेंगे अब मैंने क्या काम किया जो मेरे पास यह class थी मैंने इस class का object मना लिया program.cs file में ठीक है यहां से क्योंकि मेरा main method call होता है clear तो आप यहां पर एक बार देख सकते है then by then by descending operator equals to this तो यहां पर मैंने इस class का object बनाया then जो तीनो method था वो मैंने one by one यहां पर call कर दिया ठीक है अब एक काम करते हैं अपनी application को run करते हैं यह थोड़ा सा time लेगा मैंने यहां पर breakpoint हिट किया हुआ है तो मैंने यहां पर first method call किया then by example तो यहां पर मैरे को क्या काम करना है student का data जो है वो पहले name से short करना है sending order में और उसके बाद email से short करना है descending order में और हम यहां पर use कर देख method syntax method query तो यहां पर मैंने क्या काम किया student dot get students method को call कर लिया यह static method है इसलिए class के name में dot लगा के directly call कर सकते हैं फिर मैंने इस पर dot order by method का use किया order by मैंने किस से कर दिया उस data को name से तो order by हमेशा आपको ascending order में data short करके देता है तो जो student का data वो किस से short हो जाएगा name से short हो जाएगा ascending order में उसके बाद मैंने उसे follow करते हुए क्या लिखा है यहाँ पर then by ठीक है तो then by मैंने क्या काम किया उसको email से short कर दिया ठीक है ध्यान दीजीगा यहाँ पर then by है वो भी ascending order में short करता है तो जो मैंने यहाँ पर descending लिखाता है थोड़ा सा गलत है तो यह क्या काम कर रहा है यह student के data को पहले name से short करेगा ascending order में and then फिर किस से short कर देगा email से ठीक है अब हम क्या काम कर दें इसको query को मैंने run किया तो यहाँ पर देखेंगे इसने कैसे किया तो पहले name से short किया यह वाले पहले आगे जिसके अगर आप इसका नाम देखेंगे आजे है यह से start होता है और इसकी email id भी आजे at the rate j.com फिर क्या है james at the rate j.com फिर क्या है जेमस at the rate j.com फिर यहाँ पर क्या है पात्रिक at the rate j.com फिर क्या है तो ध्यान दीजीगा यहाँ पर ना निशानत की जो mail id थी वो सारा आई और वो जो next mail id है पात्रिक उससे पहले आगई क्यों क्यों इसलिए आ गई क्योंकि इसने सबसे पहले किस से short किया है name से तो पहले ascending order में name से short हुआ तो P पहले आता है त उसका order जो आता वो email level पर उसने उसको दुबारा short किया तो यहाँ पर जो primary shorting हुई है वो किस से हुई है वो हुई है name पर जो secondary shorting हुई है sending order में किस से हुई है email से तो primary shorting के लिए हमने कौन सा method यूज़ किया है order by और जो secondary shorting थी उसके लिए किसका use किया है then by ठीक है और यह दोनों क्या काम करते है sending order में ही short करते है फिर मैंने क्या काम किया यहाँ पर for each loop यूज़ करके मैंने उसको one by one सारे elements जोते उसको name और email यहाँ पर प्रिंट रा दिया उसके बाद क्या काम करते है same query में क्या काम करता हूँ इसको query syntax के थूरू लिखता हूँ यहाँ पर देख student.get student method ठीक है फिर मैंने यहाँ पर order by कर दिया order by student.name ठीक है यह तो first ordering होगी ठीक है first sorting होगी primary sorting and then जो secondary sorting अगर आपको करनी है तो query syntax में आप क्या काम करते हैं वो कोमा लगा करते हैं अगर आपको third level पर भी sorting करनी थी तो यहाँ कोमा लगा देते हैं के लिए तो query level पर आप जब भी sorting करेंगे secondly level पर तो उसके लिए आप then by method को use नहीं करते हैं वहाँ पर आपको comma separated values देनी पड़ती है ठीक है तो अगर आप इसको भी check करेंगे जो सारा data आएगा वो भी same order में आएगा ठीक है तो हम क्या काम करने वाले है पहले जो data है collection उसको student के name से जो id है पहले id से हम उसको ascending order में short करेंगे फिर name से descending order में short करेंगे फिर then by फिर जो email है उससे फिर से ascending order में short करेंगे ठीक है तो क्या हुआ सबसे पहले student dot यह मेरा method syntax ठीक है student dot get student method call किया जो data है उसको मैंने order by कर दिया x equals to x dot id जो data आएगा उसको मैंने id से ascending order में short कर दिया ठीक है फर्स्ट कलेक्शन सारा सारा स्टुडेन का डेटा लेके आया, उसको id से ascending order में short किया, सेकंड लेवल पर मैंने उसको name से descending order पर शोट किया, थर्ड इमेल से मैंने उसको फिर ascending order में short किया, ठीक है, मैं आपको इसको print करके रिखा देता हूँ, ठीक है, सेकंड हम क्या गाम करते हैं, सेम query को हम query syntax से भी लिख सकते हैं, पर यहाँ पर पहले वह initialization, फिर order भाई, अब देखेगा, मैंने कहा कि std.id, student id से मैंने ascending order में short किया, ठीक है, coma, std.name, student का जो name है, उसको मैंने descending order में short किया, ठीक है, फिर std.email, यहाँ पर आप ascending लगाए, यहाँ न लगाए, आपकी मर्जी है, यहाँ पर भी, क्योंकि ascending क्या होता है, optional होता है, अगर आप लगाएंगे, तो भी ठीक नहीं लगाएंगे, तो भी वो समझ जाता है, कि by default ascending है, बड़ अगर किसी column से descending में short करना होता है, तो उसके लिए descending लगा नहीं होता है, तो यह दोनों query same result देंगी, अब मैंने क्या काम किया, इसको यहाँ पर, और इस loop के तुरू मैंने यहाँ पर trade करके print कर दिया, अब आप देख सकते हैं, 1, 2, 3, 4, 5, 6, पहले तो किस से short हुआ, यह यहाँ पर short होता है, आपका ID से, ठीक है, उसके बाद descending order में short होना था, names है, तो कई बाद A, यहाँ पर इस number पर आ गया, ठीक है, फिर जो email ID से short होना था, फिर third level पर मैंने किया, उसको email ID से short, तो ऐसे क्या होता है, कि आप अपना जो भी collection है, और उसमें जो elements है, उनको multiple values पर, या multiple level पर उसको short कर सकते हैं, अब हम क्या काम करते हैं, third method देख लेते हैं, जो then by descending होता है, वो filtering के साथ, या where close के साथ कैसे काम करता है, तो देखीगा, मैंने का काम किया, get student method, student का data result कर देगा, तो मैंने उसमें कह दे कि भाई, जहां पे student का name निशानत है, ठीक है, वो सब student में को data देदो, और फिर उसको ID से ascending order में short कर दो, उसके बाद, उसको जो data आया, और ID से ascending order में short करने के बाद, उसको email से descending order में short कर दो, ठीक है, तो मैंने पास जो data points आयेंगे, क्योंकि दो निशानत है, अब इसको query syntax से कैसे लिखेंगे, promise student, in student.get students, ये initialization होगा, फिर where student.name equals to निशान, जहां पे student का निशानत होगा, वहाँ पे data को short कर दो, order by किस से पहले, यहाँ पे ये, okay, ठीक है, यहाँ पे actually query इसमें थोड़ा सा change आ गया, यहाँ पे मैंने उसको किस से किया, पहले name से short किया, ascending order में, फिर उसको किस से short किया है, email से descending order में, ठीक है, अब फिर मैंने का काम किया, data को यहाँ पे print करा दिया, आप देखेंगे, data आपका यहाँ पे print होगा, निशान, निशान, ठीक है, अब क्या हुआ कि, जो यह second data था, आप इसको समझेंगे, मैं इस query को एक बार सही करके, दुबारा से चला देता हूँ, ताकि आपको फिर से समझेंगा जाए, मैंने इसको पहले short करना था, ID level पे, ठीक है, और उसके बाद इसको short करना था, email level पे, descending order में, अब यह query same result देगी, ठीक है, तो इसको फिर से दुबारा से चलाता है, तो हम last method पे जाता है, यहाँ पे हमने यह समझ लिया था, अब हम इसका query syntax समझते है, अब यह query जो है, वो सही है, तो इसने में एक जो result दिया, अब उसको हम क्या काम करता है, एक बार यहाँ पे print कर देता है, जो data है, वो आप देख सकता है, पहले 2, फिर 3, पहले ID से short किया था sending order में, एंदन फिर name पे हम जो email थी, उस पे क्या काम किया था, descending order में short किया था, तो अगर आपको इस वीडियो से related कोई भी question है, तो आप एक बार YouTube पे comment कर दीजीगा, मैं आपको महाई पे reply करने वाला हूँ, ठेक अगर आपको इस वीडियो समझ माई है, तो please like, share and subscribe and hit the bell icon, thank you, let's connect in next video, bye,